गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं अमित फिर से आपके अपने चैनल website Maker King में स्वागत करता हूं। बने रहिए हमारे चैनल पे और यूनिक चीज़ सीखते रहिए, ठीक है, बिल्कुल ही आसान भाषा में। तो व्यूअर्स, जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा ये लोकल होस्ट है जिसपे मैं आप लोग को बताता हूँ WordPress के बारे में, वही वेबसाइट है ये, ठीक है। तो अभी आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे हैव ए ग्रेट डे आ रहा है, ठीक है। लेकिन जब मैं ब्लॉग पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो है कंटेंट चेंज हो जाएगा, यहाँ पे जय माता दी आ रहा है, ठीक है। यदि मैं ब्लॉग को छोड़ के यदि मान लो मैं किसी और पे मतलब मेनू पे क्लिक करता हूँ और वो मेनू चेंज होगा और उसका सेलेक्ट भी यहाँ से चेंज होगा, तो वो आप देखोगे कि उसके जो है कंटेंट चेंज हो जाएंगे, ठीक है। आप इस पे चाहिए तो मल्टीपल आप कंडीशन लगा सकते हैं, ये आपके ऊपर है कि यदि मान लो सपोज आप चाहते हो कि जेक्वेरी पे भी मतलब कोई कंटेंट चेंज हो तो आप जो है इफ एल्स का यूज कर सकते हो। तो ये जो वीडियो है हमारी, ये आप लोग को कैसे WordPress के ऊपर पेज के ऊपर कैसे कंडीशन लगाते हैं उसके बारे में बताऊंगा, और कैसे जो है आप जो है कुकीज जो पॉलिसी पेज होती है, ठीक है, कैसे आप अपने वेबसाइट पे कुकीज क्रिएट कर सकते हो। ये फ्री में आपको जो है कुकीज दे देता है, बस आपको जाना है, जाने के बाद अपना डिजाइन जो भी चेंज करना है वो चेंज कर लीजिएगा, यहाँ पे लिंक डालिएगा। इसके बारे में मैं डिटेल मतलब इसके बारे में तो मैं आप लोग को बताऊंगा ही लास्ट में, लेकिन अभी मैं हल्का हल्का सा जो है आप लोग को बताता चल रहा हूँ ताकि आप लोग का क्यूरियोसिटी बने रहे कि हम करना क्या चाहते हैं। तो पहला तो हमारा टारगेट ये है कि जो है हम पहले देखेंगे कंडीशन कैसे हमारा चलता है WordPress में, ठीक है, और इफ एल्स कंडीशन कैसे चलता है। दूसरी बात है कि इफ एल्स कंडीशन के बेस के हिसाब से कैसे जो है आप इस कुकीज़ का यूज़ कर सकते हो। प्राइवेसी पॉलिसी जो कुकीज़ होती है, प्राइवेसी पॉलिसी वाली जो कुकीज़ बनती है वो वेबसाइट पर आप देखे होंगे, तो वो कैसे आप चेंज कर सकते हो। कैसे यदि मान लो सपोज आपकी वेबसाइट जो है हिंदी में है, तो यदि आप प्राइवेसी पॉलिसी हिंदी बनाए हो तो कैसे हिंदी में जाते ही वो हिंदी में खुलना चाहिए, यदि फ्रेंच में है तो फ्रेंच में खुलना चाहिए। और जैसे वो डिफ़ॉल्ट पे जाता है, जैसे मान लो यूएसए पे चला जाता है लैंग्वेज पे, तो उसकी भी कंटेंट चेंज हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ये कैसे यूज़ करना है इस सब के बारे में मैं आप लोगों को बनाऊंगा बताऊंगा ही, बस शुरू से लेके अंत तक बने रहिए और सीखते रहिए। तो सबसे पहले अपना कंडीशन देख लेते हैं जी। कंडीशन पे आपने देखा होगा यहाँ पे फॉल्स है, ठीक है, नॉट इक्वल टू फॉल्स। तो मतलब ये नॉट इक्वल टू फॉल्स मतलब ऐसे इसको हटा दोगे तो इसका मतलब क्या होगा कि यदि ये ब्लॉग जहाँ जहाँ रहेगा, मतलब जहाँ जहाँ ब्लॉग रहेगा, ठीक है, वो इसका उल्टा काम करने लगेगा। अभी आप आप यहाँ पे देखे होंगे कि जैसे मैं ब्लॉग पे जाता था तो यहाँ पे जय माता दी आता था, अब अब जो है इसका उल्टा चल रहा है। अब मैं किसी पे भी जाऊंगा तो जय माता दी चलेगा, ठीक है। लेकिन जब मैं ब्लॉग पे जाऊंगा, ठीक है, तो ये जो है हैव ए ग्रेट आएगा, मतलब ये जो कंडीशन उल्टा हो गया।
ठीक है। यदि ऐसे यदि मैं नॉट लगा देता था, ठीक है, तो ये <laughs> कंडीशन जो है सही हो जाएगा, देखिए, ठीक है। अब ये ब्लॉग पे जय माता दी चलेगा और बाकी सभी पर जो है वो हैव ए ग्रेट डे चलेगा, ठीक है। और इसको नॉट इक्वल टू हटा के जो है यहाँ पे आप जो है ट्रू भी कर सकते हो कि इसका मतलब मैं बताऊंगा अभी डिटेल में, अभी बस देखते रहिए आप। T T R U E true, ठीक है, सेव कीजिए। तो जहाँ पे ब्लॉग मिलेगा वहीं पे ये चलेगा, ठीक है, और जहाँ ब्लॉग नहीं मिलेगा फॉल्स हो जाएगा, वहाँ पे ये नहीं चलेगा। मतलब जहाँ पे ब्लॉग मिलेगा वहाँ पे जो उसके अंदर का जो दिए रहेंगे जैसे जय माता दी वो चलेगा, और जहाँ फॉल्स मिलेगा यानी ये लेआउट जो है फॉल्स हो गया तो यहाँ पे हैव ए ग्रेट डे आएगा, ठीक है जी। तो यदि मान लीजिए एक और आप कंडीशन ऐड करना चाहते हो, ठीक है, तो करना क्या है, आप फिर एक चीज कर सकते हो, यहाँ पे आपको पता है इफ एल्स यूज करना है, else L E L E L S A else if, ठीक है। ये एल्स इफ क्या है, ये जो है आपकी पीएचपी फंक्शन है, ठीक है, और WordPress जो है पीएचपी बना है, तो ऑफ कोर्स जब WordPress पीएचपी बना है तो पीएचपी का फंक्शन चलेगा ही, ठीक है। तो आप पीएचपी, ये मैं पीएचपी फंक्शन का यूज कर रहा हूँ, और उसके बाद ये जो है इतना उठा लीजिए, ठीक है, उठाइए इसके अंदर यहाँ रख दीजिए, ठीक है, करली ब्रैकेट ऐसे ही स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे इको कर दीजिए, ठीक है, एच वन के अंदर, ताकि बोल्ड में दिखे, बड़ा में दिखे, इसलिए एच वन ले रहा हूँ। यहाँ देखिए I am your logic page, ठीक है। अब यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि जब मैं वेदर एपीआई पे क्लिक करूँ तो वेदर एपीआई पे हैव ए ग्रेट डे ना चल के हमारा ये चले कि I am logic page या, या ये लिया गया आई एम वेदर पेज लिख देते हैं, लॉजिक पेज क्या है, weather, weather API page, I am your weather API page, ठीक है। और ब्लॉग पे जाए तो यहाँ पे लिख देते हैं I am I am blog page, okay. और यदि यदि ब्लॉग मिलता है तो I am blog page मिलेगा, यदि वेदर आता है तो I am weather page आएगा, यदि इन दोनों में से नहीं कुछ मिलेगा तो ये जो क्या है, ये जो है एल्स में ये चलेगा। मतलब यदि ब्लॉग मिल जाएगा यूआरएल में उसको तो ये चल जाएगा, यदि वेदर एपीआई मिलेगा ये मिल जाए चलेगा, और यदि नहीं मिलेगा तो ये जो है क्या चलेगा, जो है कुछ नहीं मिलेगा, कंडीशन में कुछ नहीं मिलेगा तो बाय डिफॉल्ट जो है ये वाला चलेगा। देखिए यहाँ पर देखिए कुछ इशू है, क्या इशू है, ये देखिए <laughs> लाल हो गया है, ठीक है। यही तो यार है इसकी जो विजुअल स्टूडियो है ना, यही खासियत है, कुछ भी गलत करोगे तो लाल कर देगा और ऐसे इंडिकेट भी करेगा। यानी यहाँ पर मैंने कॉमा ये छूट गया है, अब देखो सेव करोगे देखो फिर से सही हो गया, ठीक है। ऐसे यदि आप करते ना तो एरर आ जाता है, मैं दिखाऊंगा अभी रुको। अब देखिए वेदर एपीआई भी किया क्लिक तो I am I am your weather API के ब्लॉग किया था I am blog page, ठीक है। और किसी और पे यदि मैंने क्लिक कर दिया जो मैंने कंडीशन नहीं बनाया तो हैव ए ग्रेट डे आएगा, have a great day, right, ठीक है। अब देखिए अब ये दिखा दे, एरर दिखा देते हैं, ये छोड़ दिए थे, अब सेव ऑटोमेटिक ये देखिए कर दिया, अब रिलोड करोगे तो ये बंद हो जाएगा, ठीक है। बता रहा है सिंटेक्स एरर है, ठीक है, parser syntax error, syntax error सबसे छोटा एरर होता है, ठीक है, वो आपकी गलती से आता है। अब देखिए अब इसको सेव करें, ये चलेगा भी, और यहाँ पे देखिए जो लाल था ये भी सही हो गया, ठीक है, ओके जी। तो ये देखो ब्रदर मैं क्या यूज कर रहा हूँ, सर्वर रिक्वेस्ट यूआरआई, ये पीएचपी का प्री डिफाइंड फंक्शन है जिसका यूज करके हम जो है वेबसाइट के करंट यूआरएल को हम गेट करते हैं विथ स्लग के साथ, ठीक है। आप इसके लिए, इस काम के लिए आप वर्ड, WordPress के प्री डिफाइंड फंक्शन का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, और इस, ये इस पीएचपी फंक्शन का भी यूज कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी है, ठीक है। तो यदि आप सर्च करोगे कि सर्वर रिक्वेस्ट यूआरआई कर देना या सर्वर, तो ये बताएगा। एक बड़ा अच्छा चीज मिल गया है कि what is difference between the server request URI and dollar get Q, ठीक है। तो यहाँ पे ये बता रहा है, देखिए ग्रीन टिक होता है तो आपको पता ही होगा कि वो सही होता है, और ठीक है। तो इसने देखिए यहाँ पे बताया है कि भैया सर्वर रिक्वेस्ट जब आप देते हो, यू गिव यू, ये पूरा पाथ आपको दे देता है। अवेयर जब आप ये गेट क्यू कर, विल करते हो तो ये एक सिर्फ यही देगा जिसके लिए बना है, मतलब ये जैसे यहाँ पे ये इतना ही देगा क्यू में, क्योंकि क्यू के क्यू इक्वल टू ये आया ना, क्यू इक्वल टू ये, तो बस इतने देगा, मतलब गेट क्यू करोगे तो बस इतना ही मिलेगा आपको, ठीक है जी, इतना ही मिलेगा। एंड मतलब दूसरा हो गया, इतना ही मिलेगा। लेकिन यदि आप server request U R I underscore underscore dollar underscore server request U R request underscore U R I करोगे तो ये पूरा आपको पाथ दे देगा, ठीक है। तो हमें पूरा पाथ चाहिए, इसलिए हम सर्वर रिक्वेस्ट यूआरआई का यूज कर रहे हैं, ठीक है जी। अब आते हैं इस पे, आप get current URL in WordPress करोगे तो ये भी दे देगा आपको, ये करंट यू यूआरएल कैसे गेट करते हैं WordPress के प्री डिफाइन में, ये भी आपको दे देगा। जैसे यहाँ पे देखो, इसका यूज करके आप करंट यूआरएल गेट करो, ठीक है। और भी हैं, मतलब आ, आप ये भी इसको भी देख लो, पहला जो लिंक है ये देखो, ठीक है, इससे आएगा आपका। तो आप चाहे इससे चाहे इससे कर दो, ठीक है, लेकिन हमको इजी ये लग रहा है और इसलिए मैं इससे कर रहा हूँ पीएचपी का, क्यों, ठीक है। पहली बार मेरे को पीएचपी का ये इजी लगा, इसलिए मैं आप लोग को बता रहा हूँ, क्योंकि websitemakerking का एक ही एम है कि आप लोग को अच्छे से और सरल भाषा में आप लोग को समझाना और जो one of the best way है वो बताना। तो यार ये ले लो, बेस्ट है, ठीक है। ये भी यूज कर सकते हो, ये भी यूज कर सकते हो, लेकिन मैं ये बोल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ये मैं कुछ बोल सोच के ही बोल रहा हूँ, क्योंकि इसमें आप खजलपंथी नहीं होगे, ठीक है। ये पूरा exact path with select with slug के साथ आपको दे देगा, ओके। तो बस ये तो समझ गए कैसे कंडीशन बनाना है, ठीक है। और यदि आप यानी ब्लॉग मिलता है, ठीक है, यहाँ पर आपने एक वेरिएबल मतलब एक वेरिएबल में ले लिया है करंट यूआरएल में, और यहाँ पे ये एग्जैक्ट मैच करने के लिए आपने इसका यूज किया है, ठीक है, कि ताकि कोई भी किसी भी तरह का त्रुटि ना हो, स्लग का मैटर है। यदि एग्जैक्ट मिलता है और इक्वल टू ट्रू होता है तो भैया ये दिखा देना, यदि ये मिलता है ट्रू होता है तो ये दिखा देना, यदि नहीं मिलेगा तो हैव ए ग्रेट डे दिखा देना, ठीक है। वही चीज देखिए यहाँ पे आपका हो रहा है, राइट। सबको बंद कर देते हैं, अभी आपने देख लिया, ठीक है। ब्लॉक पे चलेगा, ओके, इस पे चलेगा, ट्रू हो रहा है, मतलब ये मिल रहा है उसको, और किसी और पे हैव ए ग्रेट डे चलेगा। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे कैसे जो है आप कंडीशन लगाते हो WordPress के अंदर, पेज के हिसाब से कैसे कंडीशन लगाते हो। आप मल्टीपल कंडीशन लगा सकते हो, अब इल्स दे के आप यहाँ पे और भी और भी ऐसे कॉपी पेस्ट करके और आपका दिल कर रहा है तो और भी आप यहाँ पे कर सकते हो। ऐसे किसी पेज का और नाम यहाँ पे दे सकते हो, जैसे किसी पेज का नाम है सैंपल पेज का दे देते हैं, ठीक है। उठाइए, स्लग पास कर दीजिए यहाँ पे जी, Okay, I am your simple page, ठीक है। अब इसको सेव कीजिए। अब देखिए सिंपल पेज पे करेंगे तो I am your simple page आ जाएगा, ठीक है। होम पे करेंगे तो आई हैव ग्रेट है क्योंकि इस पे सेट नहीं है। ब्लॉग पे करेंगे, ब्लॉग पे सेट है, I am your blog page आ जाएगा। वेदर एपीआई पे करोगे इस पे भी सेट किया है आपने अभी तो आ जाएगा, और सिंपल पेज पे करोगे तो ये भी आ जाएगा। तो ऐसे जो है आप कंडीशन बनाते हो WordPress में, ठीक है जी। अब क्या करते हैं, अब जो है हम एक काम करते हैं, ये जो हमारी कुकीज जो मैं यहाँ से बनाऊंगा इस website का यूज करके, पहले एक अपना जो है प्राइवेसी पॉलिसी सेट करते हैं, ठीक है। तो इस, इस लिंक पे आ जाएगा, ये लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा। कभी भी भविष्य में आप लोग को प्राइवेसी पॉलिसी कोई भी पेज बनाना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा कुकीज़ वगैरह, तो आप इस website का यूज़ कर लेंगे, ठीक है। यदि आपको कुकीज़ पॉलिसी वगैरह बनाना है तो आप इस website का यूज कर लोगे, ये ऑटोमेटिक ट्रैक करके एसईओ वालों को दे देगा, ठीक है। ये एसईओ का पर्पज होता है, ठीक है। तो अभी कभी भी कभी भी यार आपको यदि कुकीज़ कंटेंट कुछ भी बनाना है ऑनलाइन तो आप इसका यूज़ कर लीजिएगा, सीधी सी बात है, ठीक है। बस इस पर क्लिक कीजिएगा, लिंक दे दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे क्लिक करेंगे ऐसे आ जाएंगे। स्टेप वन पे आप इस पे एज इट इज रह, रहने दीजिएगा, ठीक है जी। और यहाँ पर अपने website का नाम यूआरएल दे दीजिएगा, जैसे मेरा website है ये websitemakerking, तो मैं इसको ऐसे कॉपी किया जी और यहाँ पे ऐसे दे दिया जी, ठीक है, ओके, यहाँ पे दे दिया। अब देखिए यहाँ पे जो है ये पूरा में आ रहा है, ठीक है, मेरे को पूरा में नहीं चाहिए। ऐसे करोगे हेडिंग डायलॉग तो हेडिंग डायलॉग में आएगा, इसे भी नहीं चाहिए। अ, ऐसे करोगे ये भी ऐसे आ रहा है, ये भी सही नहीं आ रहा। ये देखिए ये मेरे को अच्छा लगता है, तो ये हल्का सा कट करके आ रहा है नीचे, ये बल्कि सही है, ठीक है जी। तो मेरे को ये पसंद है, ये है। और यहाँ पर देखिए डार्क है, यहाँ पे लाइट है, यदि आप लाइट पे करेंगे तो लाइट हो जाएगा और यहाँ पर डार्क करेंगे तो डार्क करेंगे, अपने थीम के हिसाब से कर लीजिएगा, ठीक है जी। तो मेरे जो जैसे ये, ये मेरा जो है थीम है, ठीक है, तो यहाँ पे डार्क, डार्क थीम टाइप में है तो डार्क चलेगा, यदि लाइट थीम रहेगा तो आपको लाइट चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे देखिए यहाँ पे लाइट है, ठीक है, ये जो है हमारा, ठीक है, ये यहाँ पे जाइए देखिए ये जो है ये मैंने बनाया है, ये जो है डार्क टाइप का लग रहा है, लाइट है तो आप डार्क लगा सकते हो, मर्जी जैसे रहे आपका दिल करे यार, इसमें कोई <laughs> लॉजिक नहीं लगाना। मेरे को ब्लैक अच्छा लग रहा है मैं लगा दिया, ठीक है, डार्क रख रहा हूँ, ओके जी। अब यहाँ पे यदि आपके पास प्राइवेसी पॉलिसी का पेज है तो यहाँ पे लिंक दे देना, जैसे अभी आपने इसका दिया है वैसे ही दे देना क्लिक करके, यदि नहीं है तो इसको अनचेक कर देना, ठीक है। और उसके बाद जाइएगा अब यहाँ पे और इसको कॉपी कर लीजिएगा, ये बन गया आपका, ठीक है, अब ये बन गया। अब इसको अब मैं चाहता हूं कि ये जो प्राइवेसी है ये ब्लॉग वाले पे दिखे, ठीक है, और किसी पर ना दिखे, ठीक है, ब्लॉग पे दिखे, सिर्फ ब्लॉग पेज पे ये ये हमारा प्राइवेसी दिखे, ठीक है। और मल्टीपल मान लो हमारे पास प्राइवेसी बनानी है यार, ये तो मल्टीपल प्राइवेसी का ऑप्शन दे देता है। यदि आप चाहोगे तो अब इंग्लिश में किया है तो आप इसको फ्रेंच में भी कर सकते हो। लैंग्वेज आप यहाँ पर जाके यहाँ से आप जो है लैंग्वेज चूज कर सकते हो। ये देखिए इंग्लिश में है तो इंग्लिश में कर सकते हो, फ्रेंच, जर्मन जो करना है। इसे इंग्लिश स्पेनिश कर दोगे तो ये देखिए स्पेनिश में हो जाएगा, ठीक है। तो जो करना वो कर दीजिएगा। अभी इंग्लिश है तो इंग्लिश से रहने दीजिए, ठीक है। ये कंडीशन में मैं बदल दूंगा, ठीक है। अभी तो इंग्लिश पहले रखते हैं, ठीक है। तो करते हैं कि यदि ब्लॉग आएगा हमारा यूआरएल में तो ये जो है क्या है, I am blog को हटाओ भैया, यहां पे रखो ये इंग्लिश वाला। अब मैं इसको कर रहा हूं बंद पीएचपी को। क्यों कर रहा हूं बंद भाई साहब? क्योंकि ये जो है भैया जावा स्क्रिप्ट में है, और जावा स्क्रिप्ट और एचटीएमएल जब भी लिखते हैं तो पीएचपी टैग को क्लोज करते हैं, इतना तो आपको पता ही होगा, ठीक है जी। तो बस यहाँ से कॉपी कर लिया जी, कॉपी है, कॉपी होने के बाद यहाँ पे हमने फेंक दिया इसको, ठीक है। और ये फालतू का जो चीज़ है ना ये हटा दिया यार, फालतू का चीज़ चाहिए नहीं भाई लोग, ये भी है यार, हटाओ, ठीक है। सेव कर दीजिए इसको। तो जैसे ही आप इस पे सेव किए, सेव करने के बाद आप रिलोड कीजिए इसको, और ब्लॉग पे यदि आप जाएंगे, ब्लॉग पे, तो ब्लॉग पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिएगा क्या आएगा, ये देखिए ब्लॉग पे जाएंगे तो ये आपका आ गया, ठीक है। और यदि आप किसी पे दूसरे पे जाएंगे तो वहां पे नहीं आएगा, वहां से हट जाएगा, ठीक है। तो यदि मान लीजिए आपकी मल्टीपल वे में website है तो आप मल्टीपल जो है कुकीज एंड पॉलिसी यहाँ से बना सकते हैं। तो जैसे मेरी एक सपोज मेरी एक website इंग्लिश में है, मतलब लैंग्वेज में है, और उसी पे जो है हमने दे दिया है जर्मन, जर्मन भी दे दिया है, तो ये जर्मन आ जाएगा, ठीक है। तो बस जाइए यहाँ से कॉपी कीजिए इसको जर्मन वाले को, भैया को, और यहाँ पे जो है हमने ये किया था, इसको हटा दो यार, स्पेसिंग कम करते हैं। यहाँ पे हमने जो वेदर एपीआई का किया था तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको हटाते हैं, यहाँ पर बंद करते हैं इसको, यहाँ पे जो है हम उसको रख देते हैं जर्मन वाले को, ठीक है। इसको हटाइए, इसको भी हटाइए, आ समझे आप? समझ रहे होंगे अच्छे से आप, मुझे पता है, ठीक है, I am just joking. Okay जी, तो आपने यहाँ से क्या देखा कि जैसे ही आप वेदर एपीआई पे जाओगे तो यहाँ पर भी आएगा, लेकिन वो जो है जर्मन में आएगा, ठीक है। और यदि ब्लॉग पे जाओगे तो ये किसमें आएगा, इंग्लिश में आएगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं हम, ये जो इंग्लिश वाला आ रहा है ना भाई साहब, ये वाला इंग्लिश वाला, इसको उठा के हम डिफॉल्ट में रख देते हैं कि भैया इंग्लिश वाला हैव ए ग्रेड, इंग्लिश वाला में ना सब में चले, समझे आप? अभी समझ, समझते हैं आपको, क्योंकि हमारी जो है डिफॉल्ट लैंग्वेज इंग्लिश है तो हमें इंग्लिश पे डिफॉल्ट ही सेट कर देते हैं और यहाँ से बाकी उस कंडीशन के हिसाब से दे देते हैं। मान लो अभी तो जर्मन हो गया, अभी एक काम करते हैं, एक हम फ्रेंच कर देते हैं जी, ठीक है, तो हमारा फ्रेंच में कर लेते हैं इसको, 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 इसको यहीं से करते हैं, इसको कर लेते हैं हम ऊपर जाके यहाँ पे इसको कर देते हैं फ्रेंच में, ठीक है। जहाँ समझ में नहीं आएगा ना, थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके एक बार करके देखिएगा, आप लोग ट्राई कीजिएगा, ठीक है। जब आप लोग ट्राई करेंगे व्यूअर्स तभी आप लोग को अच्छे समझ में आएगा। सेव कर दिया मैंने इसको ना, उसमें कर देता हूँ यार, रैप कर देता हूँ ताकि अच्छे से आप लोग को दिखे, ठीक है। ओके, अब देखिए क्या है, अब देखिए ब्लॉग पे जो है आपका जो है फ्रांस चलने लगा, ठीक है, और वेदर एपीआई पे जो है आपका जर्मन चलेगा, कुकीज पॉलिसी जर्मन में है, और बाय डिफॉल्ट जो है आपका इंग्लिश चलेगा, ठीक है, बाय डिफॉल्ट आपका इंग्लिश चलेगा। तो चलिए इस वीडियो में आप लोगों ने सीख लिया कि कैसे जो है आप कंडीशन बनाते हो, कैसे कंडीशन के, कंडीशन के हिसाब से अपने पेज को रन करते हो, ठीक है, कैसे आप WordPress के अंदर कंडीशन लिखते हो, ठीक है, इफ एल्स कंडीशन, कैसे जो है आप यूआरएल के साथ खेलते हो जैसे अभी आप खेल ही रहे हैं, ठीक है, और कैसे जो जाके अपने website पे अलग-अलग मल्टीपल लैंग्वेज की आपकी website है तो कैसे उस मल्टीपल लैंग्वेज में आप अपने लिए कैसे कुकीज एंड पॉलिसी पेज बनाओगे, ये भी आपने सीख लिया। मतलब प्राइवेसी पॉलिसी का यूज करके आप कुकीज पॉलिसी पेज बनाओगे और जिस भी लैंग्वेज में चाहिए उस लैंग्वेज में आप बना सकते हो। यदि आपकी मल्टीपल लैंग्वेज वाली website है तो मल्टीपल कुकीज पॉलिसी आप बना के ऐसे ही कंडीशन में आप रख सकते हैं, ठीक है। आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे कंडीशन WordPress में लगाते हैं, कैसे कुकीज पॉलिसीज का पेज बनाते हैं विद डिफरेंट लैंग्वेज में। आई होप आप, आप लोग को ये बहुत अच्छा लगा होगा, तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिए मेरे इस वीडियो को, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। और दुआओं में याद रखिए व्यूअर्स, आपके दुआओं की मुझे सख्त ज़रूरत है। And one more thing, I am looking for a new job change. तो दुआ कीजिएगा माता रानी से अच्छा कंपनी मेरे को जॉब मिले और मैं इसी तरह आप लोग के लिए सेवा देता रहूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all, जय माता दी, have a great day.